दूधा में पेंटाकली कनाल दीवार टूटने से किसानों का हुआ नुकसान। महाराष्ट्र बुलढाणा के तहसील कार्यक्षेत्र में पेंटाकली कनाल का काम उन्नीस सौ छियानवे के दशक में पूरा हुआ। यह शुरू से ही विवाद का एक स्रोत रहा है। रायपुर में मनोहर काले के खेत की कनाल की दीवार टूट गई है और उसमें से पानी बह रहा है। बड़े बड़े नालों से पानी रिसता हुआ दिखाई दे रहा है। एक से ग्यारह किलोमीटर का काम बहुत ही खराब गुणवत्ता का है और इस जमीन में लगातार रिसाव के कारण किसानों को लगातार नुकसान हो रहा है। कनाल के दीवारों पर बड़े बड़े पेड़ उग गए हैं। पानी की वजह से कनाल की दीवारों से पानी रिस रहा है और एक से ग्यारह किलोमीटर तक पाइपलाइनों के माध्यम से पानी के नुकसान की भरपाई के लिए कई आंदोलन और भूख हड़ताल की गई थी, लेकिन भारी बारिश और बाढ़ से गंभीर नुकसान हुआ और अब कनाल की दीवार टूटने का कारण खेती के लिए हुए नुकसान की भरपाई किसानों को मिलनी चाहिए। गजानन अवचर किसान दूधा महकर मेरे खेत से लेकर रायपुर गांव तक बड़े बड़े पेड़ उगाए हैं। एक मोटर को नहर की दीवार के माध्यम से इतना पानी लीक करते देखा जा सकता है। यदि समय रहते उपाय नहीं किए गए तो रायपुर के नहर के ढहने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। मनोहर काले किसान रायपुर, उन्होंने कहा कि कनाल के पानी से किसानों की हुई खेती के नुकसान का मुआवजा मिलने की मांग किसान कर रहे हैं। महाराष्ट्र बुलढाणा से प्रमोद मिश्रा की रिपोर्ट।